आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार अपनी होली मना रही है सिविल लाइन छेतर के पुलिस लाइन परेड ग्राउंड में पुलिस परिवार की होली धूमधाम के साथ मना जा रही है सभी अधिकारियों ने मिलकर परेड ग्राउंड में जमकर होली का अनन लिया होली केलने के दौरान अधिकारी और पुलिस कर्मी साउंड सिस्टम ढोलन गाड़े पर डांस करते हुए भी नजर आए और इस दौरान स्पी ग्रामेड शुभम पठेल सहीत सभी डिस्पी थिरक्त दिखाई दिये महराइच में इस बार होली का त्योहार धूम धाम से मनाया गया जहां होली के त्योहार में युवाओं ने खूब रंग और गुला लुडाया वहीं जुलादिकारी डॉक्टर दिनेश शंद्र ने अपने आवास बर होली के शुभ अवसर पर इस बार मीडिया कर्मियों को दावत पर बुलाया मीडिया कर्मियों के संग अबीर गुलाल लगा कर होली खेली गई और एक दूसरे को होली की शुभ कामना भी दी गई इस दौरान बहराईच के पुलिस अदिक्षक केश्य प्रसाद चौधरी समेत जुले के अधिकारियों और पत्रकारों के साथ अबीर गुलाल लगा कर होली खेली गी जनपर सहारनपुर के थाना नानोता छेतर के गाउं धाका दई में आपसी कहा सुनी के बाद दो पक्षों में जमकर लाठी डंडे चले संगश की दौरान एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई और एक महिला समेत करीब 15 लोग घायल हुए है सूचना के बाद मौके पर पहुची पुलिस ने साथ आरोपियों को गिराफतार किया है पर दो पक्षों में आपस में कहा सुनी हुई फिर उसके बाद इनमें लाठी डंडे चले जिसमें की एक जो व्यक्ति है कश्यप समाज से इसके मित्य हो गई इसमें उन लोग के द्वारा तहरीर दी गही है जिसमें की 15 लोग को नामजद किया है जिसमें हम लोगों ने 7 लोगों को गिराफतार कर लिया है बाकी लोगों के लिए भी दविश दी जा रही है खबर अयोध्या से है जोहाँ पर तारुंधाना छेत्र के केवलापूर तक्मीम गंज के रहने वाले सिया राम निशाद के कुलहाडी और डंडे से हमला करके निर्मम हत्या कर दी गई निशाद समुदाय के लोगों में काफी आक्रोश है गाओं के रहने वाले पड़ोसी राम सौर्थ साहू ने कुलहाडी से घात अकवार करके होली के एक घट पहले 17 मार्च को हत्या कर दी थी लेगिन अभी तक आरोपी की गिरफतारी नहीं हो पाई है निशाद समाज के जिला पंचाय सदस या हरीश्ची अंदर निशाद ने अपने सहयोगियों के साथ पोस्ट मॉटम हाउस पहुँचकर प्रदर्शन किया इससे पहले भी एक घटना एकर चुका है और समाज बहुत जादा आक्रोश है हम लोगों ने देखा सब के अंदर बहुत जादा आक्रोश है तो मैं आपके मादेम से निवेदन करना चाहता हूँ परदर्शन से कि 24 घंटे से भी अधिक हो गए उसका भी कोई सुराक नहीं म गुजर रहे थे राम स्वारत गुत्ता की बुढ़ी मा चारपाई पर बैठी थी उन्होंने उन्हों से अंगोध किया चारपाई खिसकाने में मदद करने के लिए सियरा मिशाद मदद कर रहे थे तब ही अनायास राम स्वारत गुत्ता घर से बहार निकल कर आया उन्होंने उतरवर्देश के संभल में होली के मौके पर एक अप्री घटना हुई जहां होली के जलूस के दोरान एक मस्जिट पर कुछ लोगों ने रंग फेक दिया ऐसा घटना ने विवात का रूप ले लिया पतादे के रंग फेक जाने के बाद पत्राओं की घटना हुई खबर के मताबिक संभल गए पुलिस अदिक्षक चक्रेश मिर्ष्रा ने कहा कि घटना संभल कोतवाली के खगू सराय इलाके में हुई पुलिस ने कहा कि कुछ समाजिक तत्वों नहीं एक मस्जिद पर रंग फेका जिसके बाद पत्रा हुआ आज दुपहर होली के जुलूस के दौरान किसी राज़क तत्वों के दौरा एक मस्जिद पर रंग फेकने की घटना प्रकाश में आई रंग फेकने के पश्या दूसरे संपदाय के विक्तियों के दौरा जुलूस निकलने के बाद कुछ उपस्थित लोगों के ऊपर पत्राव की घटना भी सामने आई है इसके बाद जुलूस सक्षल संपन हुआ जुलूस के संपन होने के बाद यह जानकारी प्राप्त हुई कि मौके पर काफी भीड घटा है पुलिस के दौरा दोनों पक्षों को समझा हुआ अगर शांत कराया गया दोनों पक्ष अपने अपने घर जा चुके हैं मौके पर शांतिवयस्था पूरी तरह कायम है सहरनपुर के देवबंध थाने में तैनात SSI इंदरपाल सिंग की डूटी के दौरान हाट अटेक से मौत हो गई SSI की हालत खराब होने के चलते उन्हें हॉस्पिटल ले जाया गया था जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोशित कर दिया SSI की मौत से थाना पुलिस में श्योग का महौल है जिसके कारण SSP साहब ने पुलिस प्रशासन के होली सम्हारों को स्थागित कर दिया SSI की बड़े ही दुख के साथ मैं सूचित करना चाता हूं कि आज थाना देवबन पर वरिष्प उपनी रिक्षक इंदरपाल सिंग है संभल के थाना धनारी छेतर के ग्राम सिंगपुर में रजपुरा बहजोई रोड पर तेज रफतार बाइक ने जोरदा ठक कर मार दे जिसमें बाइक सबार की मौके पर ही मौत हो गई दरसल वरिता का होली मिलने अपने ससुराल जा रहा था लेकिन जैसे ही वो रास्ते में पेट्रॉल डलवाने के लिए रुका तभी पीछे से आ रही तेज रफतार बाइक ने जोरदा ठक कर मार दी रितक के परीजनों का आरोप है कि पुलिस ने आरोपियों को छोड़ दिया है जिसके चोलते परीजनों ने शवक को लेकर ठाने का घिराओ किया आरोपियों को पकड़ कर ठाने लाने को कहा परीजनों ने शवक को पोस्ट मौटम के लिए भिजवा दिया है होली किशुप कामनाओं के साथ प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही देश-दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरुका